हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार तक गया सेक्स रोग तक गया सम्मोहन विशेज अधनिया नशामुक्तित अधनिया एनलपी ट्रेनर और कोच हूं मैं मताने मालाओं कि रोच के जीवन में कुछ लोगों को गल्ती करने का डर लगता है वो अपने आपको इतना कम समझते हैं इंफिर्योर समझते हैं उपने में कुछ कुछ अभी कमी है और हो चोटी-छोटी बात के ओपर और वो उनको डर लगता है कि वो गलती करेंगे और गलती करेंगे तो फिर वो अच्छा नहीं होगा, फिर लोग क्या कहेंगे, लोग बुरा बोलेंगे, फिर वो काम करने के लिए वो डेरिंग ही करते नहीं, गलती करना कोई प्राब्लिम नहीं है, गलती तो हर वेक्ति कर सकत वो स्वर समय देखना को जुरूर ही है कैसा होता क्यों है इनको डर है कि समझो computer नहीं आता इसका डर हो सकता है मुझे computer नहीं आता या मुझे English नहीं आता इसका डर हो सकता है कि मुझे English नहीं आता दहीं मंड़र इंग्लिश नहीं आता या भाचित नहीं गर सकता हैसा डर नहीं कर सकता इसके बारे निपन नहीं है कि मैं इंफेरियर हूँ मैं कमजोर हूं मैं कमजोर हूं या मैं वीख ओ जाकिए हैं मेरे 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 कुछ तबी कमी है वह लगना वो पवड़ा problem है क्योंकि उनके दिमाग के पिछे est एक इनमाग में आवाज चलती रहती है कुछ काम भी करेंगे ना तो उनके दिमाग में आवाज चलती रहती है कि मैं कमजुरूँ मैं इतना अच्छा करेंगे सब कुछ वो गाड़े भी चलाएंगे computer भी सिखना चालू करेंगे English भी सिखना चालू करेंगे मगर पीछे आवाज कौन सी है कि मैं कमजोर हूँ मुझे इतना अच्छा आता नहीं है एंड मैं इतना अच्छा नहीं हूँ तो हर्दम उनको डर लगता है कि मैं गलती करोंगा गलती करूंगा लोग मुझे क्या बोलेंगे और गलती क्या तो अच्छा नहीं दिखता अभी यह कि मैं कम्जूर हो या में अच्छा नहीं हूँ. यह उनके सब जगा उनके सब जगह करेंगा, मतलzuf। सब लाइफ में, सब जिंदगी में, पुरी जिंदगी में जix में जँहाँ वाँ कोई गाई inability के उसे बात करिंगे, बॉस के साथ में कुई एंजेट होंगा, वह कहीं गारी चलाएंगे तो उनका कुछ तभी γड़वड हो जाएंगे, एक्सिरेन्ट करेंगे तो वह खुद को बोलेगे, मेरे बज़ेसी ऐसा हो और मैंने कुछ तभी गड़बड कर दिया इसलिए एक्सिलेंट हो गया है हर दम उनके दिमाग के पीछे चालो जाता है कि मैं कमजोर हूं मैं इतना अच्छा नहीं हूं मैं शक्तिहिन हूं मैं भलशाली नहीं हूं मैं मेरी क्षमत्रा कम है और इससे सब हो रहा है वो अपने लग को अपना जो नसीब है उसको दोज देंगे कि ने मेरा नसीब मैं ऐसा है या फिर कुछ तभी शनी पीछे लगा हुआ है या फिर लोग मुझे कॉपरेट नहीं करते हैं या मतलब उनको ऐसा रहा कि आजू बाजू में क्या हो रहा है उसको दोज देते जाएंगे लोग मुझे सपोर्ट में करते लोग मुझे मैरा फायदा उठाते हैं लोग मुझे सायता नहीं करते है इसलिए मुझे ऐसा होता है एक्शुली जल रहा क्या है कि मैं मैं इंफेरियर हूं मैं एबल नहीं हूं वह conversation दिमार्ट में चलते रहता है इसमें करना क्या है इसमें करना एक है कि यह conversation जो है यह जो अपने आप से बात्चीत चालू रहती है यह अंदर मन की जो आवाज है जो subconscious mind में अपने आप से बात्चीत यह लोग करते रहते है उसको बाजू में रखना पड़ता है यह कहीं से भी आई हुए बात्चीत है जब यह दो साल के बच्चे थे तो यह नहीं था कि मैं कमजूर हूं कुछ तभी उनके जिवन में हुआ कुछ तभी घटना हुई वहाँ असफलता आ गई अपयाश आ गया और उनको एक दिमाग में च काम चालू करना अंदर की आवाज जो है जो छोटी आवाज है वह यही बोलेंगे कि मुझे जमेंगा ने मुझे आयेंगा ने मैं नहीं कर सकता चालू रहेंगा दिमाग में और यह चालू होते होए भी काम करना चालू होते होए भी कुछ ना कुछ काम कर शुरूबात करना और वह काम सफलता पुरवक्त पुरा पार करना ये जरूरी है और ये जो दिमाग में जो चल रही चोटी आवाज इसको बाजू में रखना जरूरी है ये बाजू में रखते है और एक्शन लेना चालू करते है तो सफलता जरूर मिलेंगे ये आपको अच्छा लगा तो GTVT जो है सबकॉंशेस माइंड की ये बाजू में रखके ये वीडियो ये सुनते है तो जरूर उनको फाइदा हो जाएंगा थैंक्यू बेरी मच्छ